सो फ्रेंड्स, आज के इस अपडेट में मध्य प्रदेश शासन की Nhm के अंतर्गत एक और Vacancy की इन्फॉर्मेशन को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ये जो Vacancy यहाँ पे जो रिलीज़ हुई, आप सभी को बताना चाहता हूँ जीआरएमसी ग्वालियर यानी कि ग्वालियर ज़िले का जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है जीएमसी ग्वालियर, जिसको गजरा राजा मेडिकल कॉलेज ग्वालियर इस नाम से भी यहाँ पे बुलाया जाता है। यहाँ पे Nhm मध्य प्रदेश का रिक्रूटमेंट है। इसमें वेरियस अलग अलग पोस्ट यहाँ पे निकाली गई। इसमें STAFF NURSE के लिए Vacancy है। इसके साथ साथ यहाँ पे ओटी टेक्नीशियन ये पोस्ट भी है, ऑडियोलॉजिस्ट जैसी पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल की गई और भी वेरियस अलग अलग पद इसमें यहाँ पे शामिल किए जा रहे हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की इंफॉर्मेशन हम लोग यहाँ पे डिस्कस करें तो करीब करीब चवालीस पदों पर ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया हुआ है। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये है कि किसी भी तरीके का आपका इसमें यहाँ पे एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा, किसी भी तरीके का आपका इसमें यहाँ पे interview नहीं है। जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसी आधार पे आप लोगों की यहाँ पे मेरिट लिस्ट बनेगी, देन आपको इसमें यहाँ पे सिलेक्ट यहाँ पे कर लिया जाएगा। और दोस्तों देखिए, इसके लिए आपको अप्लाई करना है और अप्लाई करने के लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म और डॉक्यूमेंट्स और फीस का पेमेंट, ये सारी जानकारी जो है आपको पोस्ट के माध्यम से आप लोग यहाँ पे आवेदन करेंगे। तो इसकी जानकारी मैं आपको यहाँ पे इस वीडियो में प्रोवाइड कराने वाला हूँ। कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे छूटना नहीं चाहिए जिससे आपका आवेदन जो है निरस्त यहाँ पे ना हो जाए। तो इस वीडियो को आखिर तक देखना, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। सबसे पहले आपको इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है और आगे की हर Vacancy की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, आगे का हर Vacancy का अपडेट इसी तरीके से पाते रहें। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपडेट को, बढ़ते हैं जानकारी की ओर। तो दोस्तों देखिए, ये नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ पे आ चुका है और लास्ट में मैं आपको वेबसाइट भी दिखा दूंगा ओपन करके कैसे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, क्योंकि नोटिफिकेशन में ही आपको एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट दे दिया गया, तो वो आपको डाउनलोड करना होगा और उसके लिए आपको फॉर्मेट डाउनलोड करना आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले लिखा है गजरा राजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर मध्य प्रदेश। तो GWALIOR MEDICAL COLLEGE के थ्रू ये सूचना है, Vacancy की जानकारी है। अभी रिसेंटली ये इन्फॉर्मेशन वेबसाइट पे आपको इसमें आप पे दी जा रही। तीन अलग अलग यहाँ पे डिपार्टमेंट्स या फिर मैं कहूँ प्रोग्राम्स के तहत ये Vacancy है। एस एन सी you unit यानी कि जिसको बाल एवं शिशु रोग विभाग, तो इसके थ्रू ये Vacancy है। इसके साथ साथ देखिए आर बी एस के यानी कि शिशु रोग शल्यक्रिया इकाई, तो इसके थ्रू भी यहाँ पे Vacancy है। और आर आई आई सी यानी कि राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य क्रम स्वास्थ्य केंद्र, तो इनके थ्रू यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकाला गया है और इसके लिए आपको अप्लाई करना है। तो जल्दी से देख लीजिए कौन-कौन सी पोस्ट है और कुल मिला के कितने पद हैं, आपकी कैटेगरी में कितनी Vacancy है और योग्यता क्वालिफिकेशन क्या रखी गई और एज लिमिट क्या रहेगी और कैसे आपको आवेदन करना है। तो सबसे पहले नंबर पे देखिए लिखा है STAFF NURSE केवल महिला, तो फीमेल STAFF NURSE के लिए Vacancy निकाली गई। कुल मिला के सैंतीस पद हैं और इन सैंतीस पद में से दस पद अनरिजर्व के हैं और आठ पद इसमें एसटी के हैं, छः पाँच पद इसमें एससी के हैं, ग्यारह पद ओबीसी के हैं, ईडब्ल्यूएस के इसमें तीन पद रहेंगे और पीडब्ल्यूडी के अलग से दो पद इसमें इंक्लूड कर लिए गए। इसके बाद सेकंड नंबर पे देखिए लिखा है ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन, तो ये पोस्ट भी है। ओटी टेक्नीशियन के चार पद हैं, चार में से दो पद अनरिजर्व के हैं, एक एसटी का है, एक ओबीसी का है। इसके बाद थर्ड नंबर पे देखिए लिखा है ऑडियोलॉजिस्ट, तो ऑडियोलॉजिस्ट का एक पद अनरिजर्व में यहाँ पे शामिल किया गया। ऐसे ही दोस्तों देखिए साइकोलॉजिस्ट की पोस्ट है, तो साइकोलॉजिस्ट का भी एक पद अनरिजर्व के लिए यहाँ पे शामिल किया गया। और लास्ट में स्पेशल एजुकेटर, तो इसके लिए भी एक पद है, ये भी अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट के लिए रहेगा। तो कुल मिला के ये जो है चवालीस पदों पे टोटल फोर्टी फोर पोस्ट पे ये वैकेंसीज यहाँ पे आई है। तो अब बात कर लेते हैं इन वैकेंसीज़ को अप्लाई करने के लिए आपको क्या-क्या योग्यता चाहिए, तो ये जानकारी भी इसमें आपको यहाँ पे दे दी गई और फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको अप्लाई करना है। तो देखिए सबसे पहले नंबर पे STAFF NURSE की पोस्ट के लिए आपको जो सैंतीस पद निकाले गए इसमें आपका वेतन अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये सैलरी मिलेगी, कम से कम अठारह वर्ष उम्र आपके यहाँ पे हो। इसमें बीएससी नर्सिंग की जो डिग्री कैंडिडेट्स रखते हैं आप लोग अप्लाई करें और जो जीएनएम का डिप्लोमा रखते हैं आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। और मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन भी इसमें आपको चाहिए। तो बीएससी और जीएनएम दोनों कैंडिडेट्स आप लोग इसमें आवेदन करें। किसी भी तरीके का इसमें एक्सपीरियंस आप लोगों से आ, बिल्कुल आपको लोगों से यहाँ पे नहीं मांगा जा रहा, कंपलसरी नहीं है एक्सपीरियंस। सेकंड नंबर पे देखिए ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन, तो ओटी टेक्नीशियन की पोस्ट है, ये चार पद इसमें शामिल किए गए, पच्चीस तीन सौ रुपये सैलरी है, कम से कम अठारह वर्ष उम्र हो, डिप्लोमा ओटी का आप लोगों से यहाँ पे मांगा जा रहा और पैरामेडिकल काउंसिल मध्य प्रदेश में आपको रजिस्ट्रेशन चाहिए। इसके बाद देखिए ऑडियोलॉजिस्ट की यहाँ पे जो पोस्ट है जिसमें एक पद है, अट्ठाईस सात सौ रुपये सैलरी है, कम से कम अठारह वर्ष उम्र रखी गई। तो ऑडियो स्पीच में बैचलर डिग्री है या फिर आपके पास बीएससी डिग्री है या फिर आपके पास यहाँ पे डिप्लोमा कोर्स है इसी फील्ड में, आप लोग भी इसमें आवेदन कर दें। इसके बाद साइकोलॉजिस्ट एक पद इसमें जो है अट्ठाईस सात सौ रुपये सैलरी मिलेगी, कम से कम अठारह वर्ष हो और इसमें ग्रेजुएशन कोर्स इसी फील्ड में आप लोगों से मांगा जा रहा और मास्टर कोर्स वाले कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद स्पेशल एजुकेटर इसमें एक पद है, पच्चीस तीन सौ रुपये सैलरी है, इसमें अठारह वर्ष उम्र रखी गई। स्पेशल बीएड आपके साथ डिप्लोमा के साथ आपको यहाँ पे होना चाहिए, डिप्लोमा आपका मेंटल रिटार्ड इसके अंतर्गत यहाँ पे रहना चाहिए। तो ये तो मैंने आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन की जानकारी दी।
अब जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा, तो चयन की प्रक्रिया आप लोग देख लीजिए। साफ-साफ यहाँ पे टेबल में लिख दिया गया कि जो भी आप लोगों का सिलेक्शन है, प्रवीणीय सूची बना के आपको यहाँ पे सेलेक्ट यहाँ पे कर लिया जाएगा, जिसमें से दोस्तों देखिए पचास प्रतिशत आपके मार्क्स आपके बीएससी या फिर जीएनएम से लिए जाएंगे, ठीक है। इसके बाद बीस प्रतिशत जो आपके मार्क्स हैं बीएससी है तो आपके इसमें से बीस मार्क्स का वेटेज निकाला जाएगा और जीएनएम है तो इसमें दस मार्क्स का वेटेज निकाला जाएगा। फिर इसके बाद देखिए, यदि आपके पास एक्सपीरियंस है गवर्नमेंट का या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल का, तो गवर्नमेंट का दो नंबर आपको मिलेगा प्रति साल का, जितने साल का आपके पास एक्सपीरियंस है उसके दो अंक आपका जोड़ते जाएंगे। और प्राइवेट वालों को एक साल का, प्राइवेट वालों को प्रति वर्ष एक अंक आपको इसमें मिलेगा। तो कुल मिला के मैक्सिमम तीस प्रतिशत में से आपका एक्सपीरियंस यहाँ पे कैलकुलेट किया जाएगा। तो पचास, बीस, सत्तर और तीस, सौ, तो कुल मिला के सौ में से आप लोगों की मेरिट लिस्ट बनेगी। कहीं भी किसी भी तरीके का एग्ज़ाम का जिक्र नहीं किया गया, किसी भी तरीके का interview का जिक्र इसमें यहाँ पे नहीं किया गया। तो जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है बीएससी जीएनएम, उसी आधार पे आपको इसमें यहाँ पे सिलेक्शन मिलेगा। तो बाकी की जो पोस्ट है आपको उसमें भी देखिए सिर्फ प्रवीण सूची बना के ही आपको जो है इसमें सिलेक्शन दिया जाने वाला है, किसी भी तरीके का एग्ज़ाम नहीं है। बाकी की जो टेक्नीशियन की पोस्ट है और जो स्पेशल एजुकेटर जैसी पोस्ट है नर्स को छोड़ के, तो आपको भी यहाँ पे डायरेक्ट सिलेक्शन इसमें रहेगा। अब देखिए एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट कहाँ मिलेगा, तो अभी मैं आपको फॉर्मेट डाउनलोड करके भी बताऊंगा। तो इसी पीडीएफ फाइल में सबसे नीचे जो है ये आपको एप्लीकेशन फॉर्मेट दे दिया गया। इसको पूरा आपको यहाँ पे फिल करना होगा और इसको पूरा फिल करने के साथ साथ आपको जो भी इन्फॉर्मेशन आप लोग इसमें फिल करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको जानकारी मिलती जाएगी कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है सेल्फ अटेस्ट करके ये आपको एप्लीकेशन के साथ आपको यहाँ पे भेजने हैं। तो ये सारी जानकारी आपको भेजनी होगी। तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म और जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स हैं सेल्फ अटेस्ट करके फोटोकॉपी का सेट ये आपको भेजना होगा। और साथ ही साथ जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है जिसकी ना होने की वजह से आपका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट यहाँ पे कर दिया जाएगा, वो रहेगा आपका फ़ीस का पेमेंट। तो फ़ीस का पेमेंट भी आप लोग यहाँ पे देख लीजिए, फ़ीस का पेमेंट कैसे करना है ये भी मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे दूसरे नंबर के पेज पे लिखा है कि जो अनरिजर्व के कैंडिडेट हैं आपको पाँच सौ रुपये का फ़ीस का पेमेंट करना है और जो अनरिजर्व को छोड़ के जो यहाँ पे आरक्षित वर्ग के कैंडिडेट्स हैं तो आपको ढाई सौ रुपये का फ़ीस का पेमेंट करना है। तो यहाँ पे पाँच सौ रुपये अनारक्षित वर्ग है और ढाई सौ रुपये आरक्षित वर्ग है। तो आपको जो भी फ़ीस का पेमेंट है डिमांड ड्राफ्ट आपको ये बनवाना होगा। और किसके नाम पे बनवाना है? अधिष्ठाता गजरा राजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर मध्य प्रदेश, इनके नाम से ये बनवाना है। और यहाँ पे जो है अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ और जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स हैं तो फोटोकॉपी का सेट आपके डॉक्यूमेंट्स का और आपका जो डिमांड ड्राफ्ट बनेगा, तो ये सारी जानकारी आप लोगों को जो है भेज देनी है। और ये जो है आपको लिफाफे में या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम माध्यम से या फिर आप लोग खुद जाके भी कार्यालय में अपना आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। तो इसके बारे में देखिए नीचे पॉइंट यहाँ पे लिखा भी हुआ है, आप लोग इसको ध्यान ज़रूर दें। तो देखिए लिखा है कार्यालय अधिष्ठाता गजरा राजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर मध्य प्रदेश में प्राप्त हो जाना चाहिए। और आवेदन को जो है रजिस्टर्ड डाक या फिर स्पीड पोस्ट या फिर आप लोग व्यक्तिगत रूप से जो जीआरएमसी ग्वालियर है तो वहाँ पे आवक जावक शाखा में जाके आप लोग अपना आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं, आप लोग अपना आवेदन सेंड कर सकते हैं। और दोस्तों देखिए बहुत ही कम समय इसमें आप लोगों को यहाँ पे दिया जा रहा, ये मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये जानना भी आपका यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे इसकी जो लास्ट डेट है 11 मार्च 2024, तो 11 मार्च 2024 जो है ये आवेदन करने की लास्ट डेट है। और देखिए आज जो है 8 मार्च यहाँ पे हो चुकी है और आवेदन करने की लास्ट डेट क्या है, 11 मार्च। तो दो या तीन ही दिन आपके पास है, है ना। तो दो या तीन, और आपका जो आवेदन पोस्ट के माध्यम से जाएगा तो दो या तीन दिन तो देखिए लगते ही हैं पहुंचने में। तो जितनी जल्दी हो सके आप लोग अपना आवेदन जो है, जो भी एड्रेस आपको मैंने बताया उस पर आपका आवेदन पहुंच जाना चाहिए। और बहुत ही कम समय आपको आवेदन के लिए दिया गया। ये जानकारी देखिए 6 मार्च को इसमें आप पे जारी हुई, लेकिन वेबसाइट पे यह 7 मार्च को आई या फिर 8 मार्च को आई, 7 मार्च को आई, तो बहुत ही कम समय इसमें आपको दिया गया। तो जल्दी से आप लोग जो है अपना आवेदन यहाँ पे कर दें। तो ये सभी जो वैकेंसीज हैं संविदा के आधार पे निकाली जा रही, कॉन्ट्रैक्चुअल यहाँ पे रिक्रूटमेंट है, मध्य प्रदेश Nhm के थ्रू ये वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई। और देखिए ये पूरा जो फॉर्म का फॉर्मेट है ये आपको कैसे डाउनलोड करना है ये मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। वेबसाइट पे मैं आपको ले चलता हूँ। तो दोस्तों गूगल पे जाके आप लोगों को GRMC ग्वालियर ये जो है आपको टाइप करना होगा। टाइप करते ही आप लोग इसको यहाँ पे सर्च कर लें। सर्च करते ही देखिए पहली लिंक आपको इसमें यहाँ पे मिल जाएगी GRMC Gwalior की, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सब लोग इस पर यहाँ पे क्लिक करेंगे नीचे आगे के ही पेज पे मीन्स फ्रंट पेज पे ही आपको इसमें इंफॉर्मेशन दे दी गई। ये देखिए सबसे पहले नंबर पे ये नोटिफिकेशन आपको प्रोवाइड करा दिया गया। सिंपली आपको एक बार इस पर यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते से ही देखिए ये जानकारी आप लोगों की ओपन हो जाएगी। तो ये जो है एक पीडीएफ फाइल है, ये आपका नोटिफिकेशन भी है और नीचे आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट भी इसमें आपको दिया गया है। तो ये करीब करीब नोटिफिकेशन जो है सात पेज का है, जिसमें से छठवें नंबर के पेज पे जो है आप लोगों को ये नोटिफिकेशन में आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। और देखिए इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे एक एरो का साइन आपको दिया गया, तो इस एरो के साइन पे आप लोग क्लिक करेंगे और क्लिक करते से ही ये डाउनलोड हो जाएगा और डाउनलोड पे आप लोग यहाँ पे क्लिक करके इस तरीके से ये नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा और इसमें आपको एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट नीचे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों देखिए ये Vacancy की इन्फॉर्मेशन मैंने अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड कराई और आप सभी लोगों को, अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को इस वीडियो को आपको यहाँ पे शेयर कर देना है और आपके व्हाट्सएप के जितने भी ग्रुप्स हैं, जितने भी आपके टेलीग्राम ग्रुप्स हैं, जितने भी Bsc Nursing वाले कैंडिडेट्स हैं, जितने भी GNM डिप्लोमा कैंडिडेट्स हैं, जितने भी ओटी टेक्नीशियन वाले कैंडिडेट हैं और जो कोर्स यहाँ पे ग्रेजुएशन करे हुए हैं, जो डिप्लोमा किए हुए हैं, सभी को इस वीडियो को आपको यहाँ पे शेयर कर देना है और वीडियो को लाइक भी करना। आगे और भी Vacancy आने वाली है तो वो जानकारी आपसे ना छूटे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की और नर्सिंग और staff nurse, paramedical staff, all India vacancy की जानकारी इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.